मुंबई की कांदिवली पुलिस ने एक ऐसे आशिक को उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से गिरफ्तार किया है, जो खुद की शादी के लिए कांदिवली के मशहूर जैन स्वीट से लाखों रुपए लेकर फरार हो।
पुलिस उप निरीक्षक सूर्यकांत पवार ने बताया कि कांदिवली पश्चिम रेलवे स्टेशन के पास स्थित जैन स्वीट्स के मालिक प्रदीप जैन ने 27 दिसंबर की रात को अपने सबसे भरोसेमंद आदमी को तीन लाख चालीस हजार रुपये बैंक में जमा करने के लिए दिए। दूसरे दिन आरोपी बैंक तक पैसे लेकर तो गया, लेकिन बैंक में पैसे जमा नहीं किया और न ही दूसरे दिन काम पर आया। उसका मोबाइल भी बंद हो गया था। तब सेठ को समझ में आ गया कि उनका आदमी पैसा लेकर भाग गया। घटना के बाद कांदिवली पुलिस शिकायत दर्ज कर जब जाँच शुरू की तो पता चला कि वह बैंक तो गया था, लेकिन बाइक बैंक के बाहर ही छोड़कर वहाँ से निकल गया। पुलिस ने उसके बाकी के साथियों से जब पूछताछ की तो उन लोगों ने बताया कि आरोपी का शादी फिक्स हुआ है और वह गाँव जाने वाला था, जिसके बाद पुलिस की एक टीम उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर गई और आरोपी को उसके घर से गिरफ्तार कर मुंबई लाई। पूछताछ में आरोपी ने पुलिस को बताया कि उसकी शादी होने वाली है, जिसके लिए वह घर बनाने वाला था और उसको ज़्यादा पैसे की ज़रूरत थी, इसलिए वह अपने मालिक का पैसा लेकर भाग गया था। पकड़े गए आरोपी का नाम रोहित मनोज मिश्रा है, जिसकी उम्र 21 वर्ष है। यह पिछले पाँच साल से जैन स्वीट्स में काम करता था और अपने मालिक का सबसे भरोसेमंद आदमी था। फिलहाल कांदिवली पुलिस आरोपी को गिरफ्तार कर उसके पास से दो लाख बीस हजार रुपया बरामद कर ली और अब पुलिस आगे की जाँच कर रही है। मुंबई से Global India TV के लिए रोहित जायसवाल की रिपोर्ट।
सर मिर्जापुर से एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है पूरा मामला क्या है बताइए।
कांदिवली रेलवे स्टेशन के बाहर जैन स्वीट्स नामक एक मिठाई की दुकान है। उस दुकान के मालिक श्री प्रदीप जैन, इन्होंने 27 दिसंबर 2021 को कांदिवली पुलिस स्टेशन में एक कंप्लेंट लॉन्च किया कि उनकी दुकान में काम करने वाला एक स्टाफ रोहित मिश्रा नामक लड़के को तीन लाख चालीस हज़ार रुपया बैंक में जमा करने को दिए हुए थे। तकरीबन 12 बजे तक जब जब तक वो स्टाफ दुकान तक, दुकान में वापस नहीं लौटा तो उन्हें शक हो गया कि ये लड़का पैसे लेके भाग गया है। उस लड़के की तहकीकात में, उसकी छानबीन में हमें पता लगा कि उस लड़के की हाल ही में शादी होने वाली है, शादी तय हुई है और वो शादी करने के लिए मिर्ज़ापुर जाने वाला है। उस इंफॉर्मेशन पे मैं, मेरी टीम मिर्ज़ापुर में अरोही तहसील से एक गांव से उसको धर दबोचा गया और मुंबई लाया गया है। उससे अभी तक तकरीबन दो लाख बीस हज़ार रुपया हम लोगों ने बरामद किए हुए हैं। आगे की तहकीकात शुरू है।
आरोपी का बैकग्राउंड क्या है सर?
आरोपी का फ़िलहाल अभी तक कोई भी बैकग्राउंड नहीं है। आ, उसके शादी के लिए उसके पैसों की ज़रूरत थी, इसलिए उसने ये क्राइम किया है।
सुनने में आ रहा है कि वो शादी के अलावा घर भी बना रहा था उसी पैसे से।
हाँ, उसके उसकी तहकीकात चालू है। अभी तक वो 21 तारीख तक हमारी पुलिस कस्टडी में है। आ,
ठीक।